नमस्कार दोस्तों, Nifty और Bank Nifty के डेली एनालिसिस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आज के पूरे ट्रेडिंग सेशन में Bank Nifty इंडेक्स ने किस प्रकार ट्रेड किया और Nifty इंडेक्स ने किस प्रकार ट्रेड किया। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आज के ट्रेडिंग सेशन में कल के लेवल्स के अकॉर्डिंग हमने कौन-कौन से ट्रेड किए। तो सबसे पहले मैं अपनी पोजीशन को ओपन करता हूं। चलिए मैं इसको पहले रिफ्रेश कर देता हूं। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि सबसे पहले मैंने ट्रेड लिया था Nifty में। यहाँ पर मैंने 18,200 का पुट बाय किया था और इस ट्रेड में मेरी पोजीशन ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के द्वारा एग्जिट हो गई थी। उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर 42,800 का कॉल भी Bank Nifty में बाय किया था और उसमें यहाँ पर 1975 के करीबन मुझे प्रॉफिट हुआ है। Bank Nifty में मुझे एक सौ सत्तावन रुपये के आसपास प्रॉफिट हुआ था। तो कुल मिलाकर जो मेरा आज का दिन का प्रॉफिट है वो इक्कीस सौ बत्तीस रुपये है। तो दोस्तों जो मैंने कल लेवल्स बताए थे उनके अकॉर्डिंग ही मैंने ट्रेड किया है। मैं आगे वीडियो में भी बताऊंगा कि मैंने कौन-कौन से ट्रेड किस टाइम पर लिए थे, किस लेवल पर लिए थे, उससे चीज़ें आपको ज़्यादा क्लियर होगी। और इसके साथ ही हम इंपॉर्टेंट लेवल्स की भी बात करेंगे जो कल एक्सपायरी के दिन आपकी बहुत ही ज़्यादा काम आने वाले हैं। तो उन लेवल्स को भी हम देखेंगे यहाँ पर कि कौन-कौन से लेवल कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो मैंने ट्रेड लिया था वो किस सेटअप के अकॉर्डिंग लिया था, कौन से लेवल पर लिया था। दोस्तों यहाँ पर Bank Nifty में 5 मिनट का चार्ट ओपन है और यहाँ पर जो आज Bank Nifty की ओपनिंग हुई थी वो 42,600 के ऊपर हुई थी। और मैंने दोस्तों कल की वीडियो में आपको बताया था कि आपको 42,600 के ऊपर अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। यहाँ पर Bank Nifty आज 42,600 के ऊपर ओपन जरूर हुआ लेकिन ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया। जो 5 मिनट की पहली कैंडल बनी थी उसने 42,600 के नीचे का लो लगाया था। जैसी फर्स्ट कैंडल ने 42,600 के नीचे का लो लगाया, यहाँ पर कंफर्मेशन हो गया था कि मार्केट यहाँ से साइडवेज होने वाला है, क्योंकि अगर पूरी की पूरी कैंडल ऊपर बनती तो यहाँ पर अप साइड में आपको उसी समय अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता था। लेकिन जैसे ही फर्स्ट कैंडल ने 42,600 के नीचे लो लगाया, वहीं से Bank Nifty में थोड़ा सा कंफर्मेशन मिल चुका था कि यहाँ पर Bank Nifty साइडवेज होने वाला है। और वैसा ही हुआ दोस्तों, यहाँ पर करीबन 12:40 के आसपास Bank Nifty साइडवेज रहा और उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर मोमेंटम दिखा। लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ पर जो ट्रेड लिया था वो यहाँ पर ये जो ग्रीन कैंडल्स बनी हुई है इनके हाई के ऊपर मैंने ट्रेड लिया था, लेकिन Bank Nifty में उस समय मोमेंटम देखने को नहीं मिला। मैंने यहाँ पर वेट किया और वेट करने के बाद करीबन 1 बजे के आसपास अच्छा मोमेंटम यहाँ पर Bank Nifty में देखने को मिला और इस पूरे मोमेंटम को मैंने आज की ट्रेडिंग सेशन में कैप्चर किया है। तो मैंने यहाँ पर 42,800 का कॉल बाय किया था 68 की प्राइस में और उसने हाई लगाया था 160। मेरा यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हुआ था 147 में, तो मुझे यहाँ पर इस ट्रेड में करीबन करीबन दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ था। तो दोस्तों अगर आप वेट करते हैं मार्केट में, लेवल्स को अगर ध्यान से देखते हैं तो आप भी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों जैसे ही मार्केट की आज ओपनिंग हुई थी वहीं से हमारा ट्रेडिंग सेटअप बन गया था कि यहाँ पर मार्केट की जो ओपनिंग हुई है वो बयालीस हज़ार छः सौ के ऊपर हुई है, तो हमें कॉल साइड में ही जाना है। अगर Bank Nifty यहाँ पर साइडवेज होने के बाद बयालीस हज़ार छः सौ के लेवल को तोड़ता तो यहाँ पर हम पुट साइड के लिए जा सकते थे, लेकिन जितनी देर ये बयालीस हज़ार छः सौ के ऊपर रहा उतनी यहाँ पर ज़्यादा पॉसिबिलिटी बन रही थी कि मार्केट यहाँ से अप साइड में अच्छा मोमेंटम कर सकता है। दोस्तों यही बातें आपको ध्यान में रखनी होती है कि जब किसी रेजिस्टेंट पर प्राइस बहुत ही ज़्यादा देर सस्टेन करता है तो वहाँ से अप साइड में अच्छी रैली आने के चांसेस बहुत ही हाई होते हैं। अगर यहाँ से मार्केट बयालीस हज़ार छः सौ के लेवल को वापस तोड़ता तो यहाँ पर डाउन साइड में भी आपको बहुत ही शानदार रैली देखने को मिल सकती थी, लेकिन मार्केट में ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा थी, क्योंकि एक तो गैप अप ओपन हुआ था और उसके बाद मार्केट करीबन दो से ढाई घंटे बयालीस हज़ार छः सौ के ऊपर सस्टेन भी कर रहा था। तो दोस्तों जब भी प्राइस किसी भी सपोर्ट या रेजिस्टेंट पर ज़्यादा देर तक सस्टेन करता है उस सपोर्ट या रेजिस्टेंट को ब्रेक करने की पॉसिबिलिटी बहुत ही हाई हो जाती है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि कल जो वीकली एक्सपायरी है, एक्सपायरी के लिए हमें कौन से लेवल्स को ध्यान में रखना है। तो सबसे पहला लेवल दोस्तों बयालीस हज़ार छः सौ का लेवल है। अगर ये लेवल टूटता है तो आपको यहाँ पर बयालीस हज़ार चार सौ तक का अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये लेवल टूटने के बाद बयालीस हज़ार चार सौ तक भी Bank Nifty मूव कर सकता है। अगर Bank Nifty वापस बयालीस हज़ार छः सौ पर सपोर्ट लेता है तो यहाँ से आपको अप साइड में भी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है, शानदार मोमेंटम देखने को मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों कोई भी रेजिस्टेंट लेवल नहीं है क्योंकि bank Nifty all time high पर है। यहाँ पर आपको अप साइड के लिए ओपन रहना है, जितना प्राइस ऊपर जाए उसको जाने देना है, स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहना है। आपको यहाँ पर सपोर्ट लेवल का ध्यान रखना है। यहाँ पर जो मेजर सपोर्ट है वो बयालीस हज़ार छः सौ है, इसके बाद जो मेजर सपोर्ट है वो बयालीस हज़ार चार सौ है। और दोस्तों अगर आप Bank Nifty को बड़े टाइम फ्रेम पर देखेंगे, जैसे मैं यहाँ पर आपके सामने पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन करता हूँ तो यहाँ पर भी आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर होगी। यहाँ पर दोस्तों एक ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं, इस ट्रेंड लाइन को भी ये फॉलो कर सकता है। अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर थोड़ी देर साइडवेज होता हुआ ऐसे नीचे गिरता है तो यहाँ पर भी इस ट्रेंड लाइन को भी आगे ये फॉलो कर सकता है। तो यहाँ पर बयालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल भी इम्पोर्टेंट हो सकता है, तो इसको भी आप ज़रूर ध्यान में रखें। यहाँ पर Bank Nifty इस ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर सकता है और बयालीस हज़ार पाँच सौ से भी सपोर्ट ले सकता है, तो बयालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल भी आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों अगर आप Bank Nifty में इन लेवल्स को ध्यान रखेंगे तो आप इंट्राडे में अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं Nifty इंडेक्स के बारे में। तो दोस्तों Nifty इंडेक्स की भी आज जो ओपनिंग हुई थी वो 18,280 के ऊपर ओपन हुआ था और मैंने कल के वीडियो में आपको बताया था
कि Nifty में भी 18,200 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंट लेवल है। अगर इसको ये ब्रेक करता है तो यहाँ पर आपको अपसाइड में अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों Nifty यहाँ पर 18,200 के ऊपर ओपन हुआ लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। जैसे ही 18,200 का लेवल टूटा हमने ट्रेड एंटर भी किया लेकिन हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो गया और हम ट्रेड से एग्जिट हो गए।
इसके बाद दोस्तों Nifty इंडेक्स भी थोड़ी देर साइडवेज रहा और उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर मोमेंटम गेन हुआ और जैसे यहाँ पर 18,280 का लेवल ब्रेक हुआ अपसाइड में अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। अगर आपने Nifty में 18,280 के लेवल के अकॉर्डिंग ट्रेड किया है तो भी आपको यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। अगर आपने लेवल्स को ध्यान से देखा है तो आप यहाँ पर प्रॉफिट में रहे होंगे। अगर दोस्तों आप लेवल्स के अकॉर्डिंग ट्रेड नहीं करेंगे तो आपको लॉस ही होगा। आप रेंडमली ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा नहीं बना सकते, आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स को ध्यान में रखना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों लास्ट के 20 से 30 मिनट में भी आपको एक ट्रेड मिला है। यहाँ पर जैसे ही वापस 18,280 का लेवल यहाँ पर टूटा तो भी आप अगर एंटर करते तो भी यहाँ पर आप 20 से 30 पॉइंट को कैप्चर कर सकते थे। तो दोस्तों यहाँ पर 18,280 का जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंट लेवल था उसने आज के पूरे ट्रेडिंग सेशन में इंपॉर्टेंट लेवल की तरह वर्क किया है। इसके अलावा दोस्तों Nifty इंडेक्स में एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो एक ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं, इस ट्रेंड लाइन को भी Nifty इंडेक्स फॉलो कर रहा है। यहाँ पर ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया और इसके बाद यहाँ पर इस सपोर्ट को यहाँ पर ब्रेक किया है। तो यहाँ पर कल अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है और 18,200 से 220 का लेवल अगर टूटता है तो यहाँ पर आपको Nifty इंडेक्स में डाउन साइड में भी अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर 18,220 से 200 का लेवल टूटता है तो यहाँ पर 18,140 का लेवल भी आपको कल के ट्रेडिंग सेशन जो एक्सपायरी स्पेशल है उसमें आपको देखने को मिल सकता है। एक्सपायरी में मोमेंटम बहुत ही तेज होता है, तो आपको मोमेंटम को कैप्चर करना है और इन लेवल्स को भी इंट्राडे में ध्यान में रखना है। तो दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए 18,440 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंट है। अगर Nifty गैप अप ओपन होती है और 18,280 के ऊपर सस्टेन करती है तो यहाँ पर आपको अपसाइड में अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर Nifty गैप डाउन ओपन होती है तो यहाँ पर जो लेवल इंपॉर्टेंट है वो 18,200 से 18,220 का लेवल है। तो इन लेवल्स को आपको इंट्राडे में जरूर ध्यान रखना है। इन लेवल्स को अगर आप ध्यान रखेंगे तो एक्सपायरी स्पेशल में आप अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे। दोस्तों अगर आप ऑप्शन बायर है तो आपको यहाँ पर मोमेंटम का वेट करना है, लेवल्स के अकॉर्डिंग ही ट्रेड करना है। अगर आप लेवल्स के अकॉर्डिंग ट्रेड करोगे तो ही आपको प्रॉफिट होगा, अगर आप रेंडमली ट्रेड करोगे तो आपको बिल्कुल भी प्रॉफिट नहीं होने वाला है। यहाँ पर आप इंट्राडे में लॉस ही करने वाले हैं। तो आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स को बड़े ध्यान से देखना है और इन लेवल्स के अकॉर्डिंग ही ट्रेड करना है। इस प्रकार दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और डेली एनालिसिस वीडियो मिस नहीं करना चाहते तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि वीडियो जैसे ही अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, कीप लर्निंग।